प्राकृतिक आपदाओं से होने वाला नुकसान सबसे अधिक किसानों को होता है, इसलिए सरकार ने पशुधन बीमा का लाभ प्रत्येक किसान तक पहुंचाने का निर्णय लिया है। बछड़े, बकरी, मुर्गी से लेकर प्रत्येक प्राणी का बीमा सुलभता से किया जा सकता है। इस योजना को सभी किसानों के घरों तक पहुंचाना होगा। यह निर्देश सोमवार को पशु संवर्धन, दुग्ध विकास, क्रीड़ा एवं युवा कल्याण मंत्री सुनील केदार ने दिए।
वे यहाँ पशु संवर्धन व दुग्ध व्यवसाय विभाग के सभी शीर्ष अधिकारियों की बैठक को संबोधित कर रहे थे। इस मौके पर मंत्री ने राष्ट्रीय पशुधन योजना की वर्तमान स्थिति, कृत्रिम रेतन वेरन विकास, औषध उपलब्धता, टीकाकरण और टीके की उपलब्धता, दवाखानों की स्थिति, कुक्कुट पालन योजना, राष्ट्रीय पशुधन अभियान की समीक्षा की। उन्होंने जिला वार्षिक योजना के तहत प्रत्येक जिले में पशु संवर्धन विभाग को दी गई निधि की जानकारी भी ली। केदार ने कहा कि पशुपालकों को अचानक मवेशी के मरने से आर्थिक नुकसान होता है। ऐसे किसानों को ध्यान में रखते हुए प्रत्येक पशु का बीमा किया जाना जरूरी है। गाय, भैंस, बैल, घोड़े, ऊंट आदि सभी पशुओं का महाराष्ट्र पशुधन विकास मंडल के माध्यम से बीमा किया जा रहा है। उन्होंने एकात्मिक कुक्कुट पालन योजना के अंतर्गत अनुदान के संबंध में चर्चा करते हुए कहा कि राष्ट्रीय पशुधन अभियान के अंतर्गत भारी संख्या में प्रस्ताव भेजे गए हैं। इस मामले में ठेकेदारी प्रथा की तरह धीरे-धीरे काम करने से नहीं चलेगा। ऐसे मामलों में जिम्मेदारी तय करनी होगी। बैठक में प्रादेशिक पशु संवर्धन सह आयुक्त डॉक्टर बलदेव रामटेके, महाराष्ट्र पशुधन विकास मंडल के उपायुक्त doctor Sanjay Gore, doctor Nitin Phuke, doctor Manjusha Pundlik, doctor Yashodas Vanjari, doctor Mangesh Kale, doctor Vilas Gadge, doctor Pundlik Borkar, doctor Arvind Shambharkar, doctor Pragya Daigavane, doctor Kantilal Patel, doctor Prashant Vaid, doctor Umesh Hirutkar, doctor Yuvraj Kene, doctor Rajesh Bali आदि उपस्थित थे। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहन के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur.